आज जो वीडियो वायरल हो रहा है, लखनऊ गर्ल एक कैब ड्राइवर को मार रही है, उसके ऊपर थोड़ा चर्चा करेंगे। तो कुछ दिन से ये चर्चा चल रहा है, एक वीडियो वायरल हुआ था, मैंने खुद भी ये वीडियो देखा था शुरुआत में। तो एक लखनऊ की लड़की जो है एक कैब ड्राइवर को मार रही थी, बहुत ज़बरदस्त मार रही थी, उछल उछल के मार रही थी और पूरा शरीर का जो है हिम्मत लगा के मार रही थी, क्योंकि जब आप उछल के किसी को मारते हो तो पूरा शरीर का ताकत हाथ में आता है और उससे बहुत ज़बरदस्त चोट लगता है। लेकिन मैंने वीडियो देखा, हमको बहुत तकलीफ़ हुआ। हमको ऐसा लगा शुरुआत में कि शायद वो कैब ड्राइवर कुछ गलती होगा, लेकिन गलती अगर होता भी तो भी इस तरह से नहीं मारना चाहिए, क्योंकि आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, समस्या है, तो आप पुलिस को कंप्लेन कर सकती हैं। मुझे नहीं लगता है कि कानून ने इस तरह का अधिकार किसी को भी दिया है कि आप किसी को भी निकाल के कार से मारने लगें, किसी का मोबाइल तोड़ दें, किसी का कार तोड़ दें। शुरुआत शुरू दिन जो मैंने वीडियो देखा तो हमको लगा कि कुछ शायद गलती किया होगा, मार रही है उसके चलते, लेकिन मारना तो गलत है। वो तो देख के मन, मैंने देखा कि लगभग बीस बाईस थप्पड़ ऐसा न्यूज़ में देखने को मिल रहा है, तो बहुत। और सबसे ज़्यादा हैरानी का बात है कि उस लड़के ने कुछ भी नहीं किया, एक बार भी हाथ नहीं उठाया। मतलब कि उस लड़का जो है उसका महानता देखिए कैसे वो बर्दाश्त कर गया, ठीक है। और बर्दाश्त करने का रीज़न भी है कि लोग डरते हैं लेडीज़ से, क्योंकि कानून जो है इस तरह का है कि लेडीज़ के साथ अगर आप कुछ भी अगर बदतमीज कर बदतमीजी करते हैं तो आपको आप फंस सकते हो बुरी तरह से। और दूसरा बात है कि बहुत सारे लोग देख रहे थे, पुलिस भी देख रहा है, ट्रैफिक कोई बचा नहीं रहा है। मुझे बहुत हैरानी हो रहा था, लेकिन सबके अंदर मुझे लगता है एक ही तरह का डर था कि इस तरह की जो लड़की कर रही थी, अगर बीच में कोई बीच बचाव करने जाएंगे तो कोई हमको ना फंसा दे, इस तरह का डर है। अब कानून भी कुछ इस तरह का बनाया गया है तो लोग बहुत डरते हैं, ठीक है। लेकिन उस समय मेरा एक चीज़ ज़रूर बोलना होगा कि एक आदमी मार मारे और लेडी को तो बहुत ज़्यादा जो है न्यूज़ में उछलता है, तुरंत लड़का अरेस्ट हो जाता है, बहुत सारा उसके ऊपर कानूनी धारा लग जाता है। लेकिन लड़की मार रही है, पूरा दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी तक वो अरेस्ट नहीं हुई है, अभी तक ये न्यूज़ में बताया जा रहा है, ठीक है। दूसरा बात ये है कि लेडीज जब मार रही थी लड़का को, ठीक है, तो हो सकता है कि लड़का लोग जो है वो लोग नहीं बचा पा रहे थे कानूनी समस्या के चलते, लेकिन वहाँ पर हो सकता है कुछ लेडीज लोग भी हों, ऐसा नहीं है कि नहीं होगी, दो चार लेडीज लोग ज़रूर होगी, उनको भी लगता होगा ज़रूर कि ये बहुत गलत हो रहा है इस लड़का के साथ, बहुत मार रही है, कम से कम लड़का लोग नहीं बचा पा रहा है तो कम से कम दो चार लेडीज जाती उसका हाथ पकड़ के उससे पूछती कि तुम इसको क्यों मार रही हो, इतना क्यों मार रही हो, अगर कोई गलती किया है तो तुम इसको पुलिस थाना में इसका रिपोर्ट करो, चलो तुम तुम्हारा हम मदद करते हैं। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, इतना उछल उछल के मार रही थे, देख के जो है हमको भी बहुत तकलीफ हो रहा था, दुख हो रहा था। तो वो तो उस वीडियो में मैंने देखा तो मैंने ये सोचा, लेकिन फिर अगला दिन जो है एक वीडियो और भी वायरल हुआ सीसीटीवी वाला, तो उससे मालूम चल गया कि क्या रीज़न था। क्योंकि भाई देखिए, अब उस समय तो सिग्नल मुझे लगता है कि ग्रीन था, पूरा गाड़ी वाड़ी सब जा रहा है तेज़ी के साथ, वो लड़की एकदम बहुत तेज़ी से आ रही है और बहुत तेज़ी से गाड़ी, मुझे लगता है कि इतना स्पीड से जब गाड़ी जा रहा था तो ग्रीन सिग्नल होगा तभी तो जा रहा था इतना। आप देखिएगा बस बहुत तेज़ी से निकल रहा है और भी कुछ सवारी तेज़ी से निकल रहा है, अब वो लड़की बहुत तेज़ी से जो है ना रोड पार कर रही है, ठीक है। अब वो जो बेचारा जो कैब ड्राइवर था वो ब्रेक नहीं मारा होता तो वो लड़की नीचे आ जाती, क्योंकि अगर मान लीजिए हरा सिग्नल है, ग्रीन सिग्नल है, तो उसमें तो कैब ड्राइवर की गलती नहीं है, ठीक है। अब यहाँ तक, क्योंकि मैं गाड़ी के स्पीड से ये बता पा रहा हूँ कि ग्रीन सिग्नल होगा, तो अगर वो ब्रेक नहीं मारता तो क्या होता लड़की का, ठीक है। कैमरा में जो सीसीटीवी है उसमें भी दिखाई दे रहा है कि जेबरा क्रॉसिंग भी वो नहीं सटा है, ना लड़की को उसने टच किया है गाड़ी से, फिर भी लड़की आती है और फिर जो है खोल के, जैसा कि बताया जा रहा है कि मोबाइल तोड़ देती है और फिर जो है आपका गाड़ी को नुकसान पहुंचाती है, बोलती कि मोबाइल देख रहा था। तो आप एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, मैं मैंने मैं भी खूब उबेर को यूज करता हूँ, ओला यूज करता हूँ, उबेर मोटरसाइकिल यूज करता हूँ। उनके गाड़ी में तो मोबाइल लगा ही होता है, वो बहुत ज़रूरी वो होता है, वो लगा होता है इसलिए क्योंकि उनको हमेशा ऑर्डर मिलते रहता है, नया नया सवारी का कहीं जाना होता है तो उनको तो पता नहीं होता है कि भाई कहाँ पर जाना है, वो तो मोबाइल में देख के पूरा वो गूगल मैप होता है उससे देख के ही वो लोग चलते हैं, तो उसको तो पूरा देखना पड़ता है हमेशा उस चीज़ को कि कहाँ हम जा रहे हैं, किस रोड में जा रहे हैं, किस सिग्नल में जा रहे हैं, वो तो उसको देखना ही पड़ता है। मैं बहुत बड़ी उबेर और यूज किया हूँ, कार में वो लोग लगाते हैं तो उसमें कोई गलती नहीं है, वो नहीं लगाएंगे तो उन, वो एड्रेस भूल सकते हैं, उनको देखना पड़ता है कि कहाँ ट्रैफिक है कहाँ नहीं, वो सारा गूगल मैप में दिखाता है। मोटरसाइकिल में भी जो उबेर लोग यूज करते हैं वो भी लगाते हैं, तो उसमें गलती तो कुछ है नहीं, है ना। दूसरा बात, अगर उसने गलती किया भी है तो पुलिस और कानून जो है उसके खिलाफ कार्रवाई होगा ना। आप कोई लड़की को कोई अधिकार तो नहीं कि गेट खोल के गाड़ी को मारने लगे, तड़ातड़ तड़ातड़ मारने लगे, बाईस बाईस थप्पड़ लगा दे उछल उछल के, बाप रे, देख के मन घबरा रहा था। के बाद फिर मैंने देखा कि वो लड़की का इंटरव्यू आ रहा है, वो बोल रही है कि दो साल से हमको लोग मार रहे हैं, हाथ पर मार रहे हैं, हाथ तोड़ दिया है। अरे जो अगर आपको कोई मार रहा है तो आप जो है पुलिस में कंप्लेन करवाइए, पुलिस कुछ नहीं करे तो आप हायर अथॉरिटी में जा सकते हैं, आप कोर्ट में कंप्लेन कर सकते हैं, आपके पास तो सारा ऑप्शन दिया गया है कानून के द्वारा। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी कि ट्रैफिक सिग्नल पर किसी को भी गाड़ी से उतार के मारने लगे, ये तो सही नहीं है, ठीक है ना। और बहुत लोग अभी जो है इंडिया में या दुनिया में लोग इसका सपोर्ट कर रहे हैं लड़के का, और ऐसे समय में बहुत सारे लेडी लोग भी सपोर्ट कर रही है और लेडीज लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि कभी भी किसी लेडीज़ के साथ भी गलत होता है तो कोई ऐसा नहीं देखता है कि ये लेडीज़ है या कोई लड़का है, जो गलत होता है उसके खिलाफ लोग जो है आवाज़ उठाते हैं, ठीक है। और कोई भी लड़का हो तो लड़का को, को ऐसा नहीं है कि वो सिंगल है, वो लड़का जो भी है वह लेडीज़ लोग से ही मैं कहना चाहूँगा कि कोई भी जेंट्स है, लड़का है, तो वो आपका बेटा हो सकता है, आपका दामाद हो सकता है, आपका हस्बैंड हो सकता है, आपका फूफा हो सकता है, आपका दादा हो सकता है, आपका परदादा हो सकता है, आपका ही रिलेटिव हो सकता है, ठीक है। तो वो लड़का और लड़की कोई अंतर नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आप समझ के जो है सपोर्ट करें और सब लोग, महिला हो चाहे जेंट्स हो, सब लोगों को गलत के खिलाफ जो है आवाज़ उठाना चाहिए। हम तो भाई यह वीडियो बना रहे हैं, बहुत हम भी घबरा गए हैं, डर के बना रहे हैं, क्योंकि कल के डेट में अगर हम अपने बाइक से कहीं निकल रहे हैं ट्रैफिक सिग्नल पर, कल हम हमारा भी बाइक रोक के हमको कोई बीस थपड़ा मार दे और कोई हमको बचाए नहीं आके, हमारा भी वही हाल होगा। कोई हमको मारने लगे ट्रैफिक में, हम नहीं हाथ उठा पाएंगे। कैसे उठा पाएंगे? कोई लड़की हमको मारे अगर बीस तबड़ाक, हम कैसे हाथ उठा सकते हैं? कानून बहुत मजबूत बना हुआ है, अगर हमको बाईस तबड़ाक मार दे, हम गलती से एक तबड़ाक मार दें तो हम ही फंसेंगे, हम डर के मारे नहीं कुछ कर पाएंगे हम। बिल्कुल सही बात है, लेकिन इस स्थिति में महिलाओं से हमारा रिक्वेस्ट है, ठीक है, कि हो सकता है कोई पुलिस मेरा हेल्प नहीं करे, हो सकता है कि कोई जेंट्स हमारा हेल्प नहीं करेंगे, लेकिन चार लेडीज जो देख रही है वो उतर के हमको आके बचा सकती हैं। वो लड़की का हाथ पकड़ के जो है उससे पूछ सकती है कि तुम इस लड़के को क्यों मार रही हो, अगर इसने कोई गलती किया है तो चलो इसको हम लोग थाना ले चलते हैं, पुलिस में ले चलते हैं, वहाँ पर इसको कानूनी कार्रवाई हो जाएगा। तुम क्यों मार रही हो? बाईस थप्पड़ उठा उठा के इतना उछल उछल के मार रही हो, कितना चोट लग रहा होगा उसका गाल पर, कितना दर्द कर रहा होगा उसको, बताइए। वो दृश्य देख के हमको बहुत तकलीफ हुआ, दुख हुआ, और उसी दुख में हम जो है ये वीडियो बना रहे हैं। और हम सब लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि गलत के खिलाफ जो है सब लोग साथ दीजिए, कोई भेदभाव मत कीजिए, कौन लड़का है कौन लड़की, सब बराबर है, ठीक है। और कोई भी लड़का, जैसे कि मैंने बताया, कोई लड़की हो चाहे लड़का, आपका रिलेटिव हो सकता है, आपका फूफा, आपका दादा, आपका पति, आपका भाई, ठीक है, आपका दामाद, कोई भी हो सकता है, अलग कोई है। इसलिए ये सब मत सोचिए और सपोर्ट कीजिए गलत के खिलाफ जो है बिल्कुल आप सपोर्ट कीजिए और गलत चीज़ को बढ़ावा मत दीजिए। किसी के साथ भी ये घटना घट सकता है। आज अगर उसका सज़ा नहीं मिलेगा उसको तो फिर जो है बहुत सारे कल इस तरह के लोगों को बढ़ावा मिलेगा, जिससे कि वो आगे चल के और भी जो है लोगों को इसके चलते परेशानी हो सकती है। तो प्लीज़ इसमें आप सपोर्ट करें, जिसने गलत किया है उसके खिलाफ जो है आप जो है एक सपोर्ट दीजिए, और जिसने सही किया है काम उसको भी आप जो है ना एक सपोर्ट दीजिए। और मैं जो लड़का है कैब ड्राइवर, उनको तो मैं बहुत दिल से उसको धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने कभी भी हाथ नहीं उठाया। बहुत इतना बर्दाश्त करके वो रहा, देख के ऐसा नहीं है कि वो मार खा गए तो वो वो छोटा हो गए, बिल्कुल नहीं, उनका महानता है, उनको मैं महानता कहूँगा कि भाई लेडीज़ के ऊपर उन्होंने हाथ नहीं उठाया, बर्दाश्त किया। लेकिन एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ कहना चाहूँगा कि इस तरह से आपको भी जो है बचाव अपना कर, अगर लड़की अगर मार रही है बार बार तो आपको हाथ से कम से कम बचाव करना चाहिए। गाल पर कितना कस के चोट लगा होगा, है ना। कोई अगर मारे तो आप हाथ उठा नहीं सकते हो, मानते हैं, लेकिन कम से कम हाथ उठा के अपना बचाव तो कीजिए। कोई सामने से मार रहा है तो अपना बचाव, गाल पर तो बहुत चोट लगेगा ना, अगर हाथ पर लगता तो कम लगता है, इसलिए कम से कम हाथ उठा के आपको इस तरह से अपना बचाव करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप इस तरह से बचाव करोगे तो सामने वाला जब मारता है आपके हाथ पर तो उसको भी जो है चोट लग सकता है, ठीक है ना। तो आप अपना बचाव जरूर कीजिए इस तरह से, एकदम छाती तान के खड़ा मत हो जाइए कि कोई मारते रहे बीस तबड़ाक तक और आपका हाथ गला टूट जाए, दांत टूट जाए, जबड़ा टूट जाए, ऐसा भी नहीं करना चाहिए। आप अपना हाथ नहीं उठाओ लेकिन अपना बचाव तो कर सकते हो ना। कानून में बचाव करने का तो अधिकार है ना, है ना, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, हम अपना बचाव करेंगे, हाथ इस तरह करके हम अपना बचाव करेंगे। तो ये चीज़ जरूर करें अगर किसी के साथ इस तरह का घटना होता है तो। बस इतना ही बोलना चाहेंगे, धन्यवाद।